पाकिस्तान की हार के बाद पॉइंट्स टेबल में हुआ उलट पलट। अब इंडिया पहुंचेगा सेमीफ़ाइनल में। पाकिस्तान का क्या होगा? पाकिस्तान होगा सेमीफ़ाइनल से बाहर, होगा बहुत बुरा हाल। भारत में खेले जा रहे हैं World Cup का बारहवां मुकाबला अहमदाबाद के मैदान पर भारत और पाकिस्तान के बीच खेला गया। इस मुकाबले में पाकिस्तान टीम ने भारतीय टीम के सामने एक सौ बानवे रनों का लक्ष्य रखा, जिसके जवाब में टीम इंडिया ने शानदार बल्लेबाजी की और सात विकेट से मुकाबला जीत लिया। बता दें कि World Cup में भारतीय टीम की यह लगातार तीसरी जीत है। वहीं पाकिस्तान टीम को World Cup में पहली हार मिली है। पाकिस्तान के खिलाफ मिली शानदार जीत के बाद टीम इंडिया पॉइंट्स टेबल पर लंबी छलांग लगाकर अब पहले स्थान पर पहुंच गई है, जबकि इस हार के बाद पाकिस्तान टीम को काफी नुकसान हुआ है। तो चलिए जानते हैं कि बारहवें मुकाबले के बाद पॉइंट्स टेबल का क्या हाल है। कप्तान रोहित शर्मा की अगुवाई में भारतीय टीम का प्रदर्शन अब तक World Cup में शानदार रहा है और टीम ने पाकिस्तान को भी सात विकेट से हराकर पॉइंट्स टेबल पर अब टीम पहले स्थान पर पहुंच गई है। बता दें, पाकिस्तान के खिलाफ मिली शानदार जीत के बाद टीम इंडिया ने न्यूजीलैंड को पछाड़कर पॉइंट्स टेबल पर अपना पहला स्थान पा लिया है। वहीं इस समय भारतीय टीम का रन रेट सभी टीमों से काफी बेहतर है। वहीं इस जीत के साथ टीम इंडिया ने सेमीफ़ाइनल में जाने की अपनी उम्मीदों को और भी मजबूत कर दी है। बता दें कि टीम इंडिया को अभी World Cup में कुल छह मैच खेलने हैं और अगर टीम इसमें तीन मैचों में भी जीत हासिल करती है तो भारतीय टीम सेमीफ़ाइनल में जगह बना लेगी। बात करें अगर बाबर आजम की अगुवाई में World Cup खेल रही पाकिस्तान टीम की, तो भारत के खिलाफ मिली करारी हार के बाद पाकिस्तान टीम को काफी नुकसान हुआ है और टीम पॉइंट्स टेबल पर अब चौथे स्थान पर काबिज है, जबकि पाकिस्तान टीम का रन रेट माइनस में हो गया है, जिसके चलते इस टीम को बड़ा झटका लगा है। पाकिस्तान टीम के सेमीफ़ाइनल में जाने की उम्मीद की बात करें तो टीम को छह मुकाबला खेलना है, लेकिन अगर इस दौरान टीम दो या तीन मुकाबले में हार हासिल करती है तो टीम सेमीफ़ाइनल से बाहर हो सकती है।